पूरे देश में इस वक्त सीएए का विरोध हो रहा है। लोग सड़कों पर उतरकर सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं तो दिल्ली के शाहीन बाग में इसके खिलाफ लोग विरोध कर रहे हैं। वहीं BJP लोगों को सीएए के प्रति जागरूक करने के लिए देश भर में जागरूकता अभियान चला रही, जिससे लोग नागरिकता कानून का सही मतलब क्या है उसको समझ सकें। और इसमें BJP के बड़े बड़े नेताओं से लेकर कार्यकर्ता इसके समर्थन में रैली निकाल रहे हैं। तो वहीं इस पूरे मसले पर देश के संतों का क्या कहना है, आइए आपको वो सुनवाते हैं।
महामंडलेश्वर राघवानंद हमारे साथ हैं। सर, सीएए के समर्थन में पूरा संत समाज आज एकत्रित हुआ, क्या कुछ संदेश देने की कोशिश?
आज ही नहीं, प्रारंभ से उसके साथ है। और वास्तव में देखा जाए तो ये किसी का किसी प्रकार से इसके अंदर हानि नहीं है, केवल और केवल किसी विशेष व्यक्तियों को नागरिकता देने की बात है। जहाँ तक मुसलमान शब्द को जोड़ने की बात है, वहाँ संभव नहीं है। यदि ऐसा हम करते हैं कि मुसलमान है तो फिर वहाँ मुसलमान जो आर्थिक दृष्टि से या वहाँ की राजनीतिक दृष्टि से जो किसी न किसी बहाने को लेकर वहाँ की अव्यवस्था है उसको देखते हुए आने लग जाएंगे तो फिर अव्यवस्था हो जाएगी देश की, और इतने आएंगे जिसकी कोई संख्या नहीं। इस दृष्टि से इनको बड़ी योजनापूर्वक, बड़ी समझदारी से कहा कि मुसलमान को छोड़कर, और वहाँ इनको कोई धार्मिक दृष्टि से कोई आपत्ति नहीं है। आपत्ति हो सकती तो आर्थिक दृष्टि से, राजनीतिक दृष्टि हो सकती है, लेकिन इसके अतिरिक्त कोई आपत्ति नहीं है। और इसके साथ साथ ये है कि वहाँ के हिंदू बहुत प्रताड़ित है, सिख प्रताड़ित है, ईसाई प्रताड़ित है, अकारण उनको उसको फांसियाँ दी जाती है, उनकी लड़कियों का अपहरण किया जाता है। तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति कहाँ रह सकता है? यदि वो अपने धर्म की रक्षा करता है और यदि वहाँ उस प्रकार की प्रताड़ना मिलती है तो वहाँ रहना उनके लिए संभव नहीं है।
लेकिन कई जगह महीने भर से लोग अनशन पे, आंदोलन पे बैठे,
ये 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 प्रेरित है, राजनीति से प्रेरित है, ये नेतागिरी इसके अतिरिक्त तो कुछ नहीं। केवल और केवल अकारण विरोध करना है। और इसके पीछे आप जानते हैं कि सत्ता के भूखे जो होते हैं वो इस प्रकार के बरगला करके अपना उल्लू सीधा करना चाहते करते, लेकिन वो बहुत समय तक काम आने वाला नहीं है।
तो माना जाए संत समाज ऐसे लोगों का भी बहिष्कार करेगा।
बहिष्कार तो हो ही चुका है, समाज उसको कहाँ मानता है। अधिकांश समाज जो है, भारत का अधिकांश समाज, ये जो अपना कानून है उसी कानून के साथ है, है ना। और कुछ लोग इसके अंदर है, ज्यादा नहीं है, मतलब दो तीन प्रतिशत होंगे, इससे भी कम होंगे, तो इसमें इसका कोई महत्व नहीं है।
बात करने के लिए शुक्रिया। तो ये थे साफ तौर पे राघवानंद महाराज जो कह रहे थे कि कुछ पार्टियां हैं जो लगातार लोगों को गुमराह कर रही हैं और कहीं पे भी लोग इस कानून के तहत कहीं पे भी लोगों का शोषण नहीं हो रहा है। लोग जो विरोध भी कर रहे हैं कुछ दिन में उनका विरोध खत्म हो जाएगा। कैमरामैन राहुल के साथ Amit Dubey, R9tv, Delhi.
आज जितेंद्रानंद सरस्वती हमारे साथ हैं। सर, आज संत समाज की एक बड़ी मुहिम, लेकिन क्या CAA है, लोगों को जानकारी नहीं दे पा रहे या कहीं भ्रम भ्रम की स्थिति बनी हुई है?
न भ्रम है, न जानकारी का अभाव है। लेकिन अगर एक समाज यह तय कर ले कि हमें देश को ब्लैकमेल करना है अल्पसंख्यक के नाम पर, उस परिस्थिति में सरकार के साथ मजबूती से खड़ा होना बहुत जरूरी हो जाता है। ये पीड़ा सीएए से किसी की नागरिकता तो जाती नहीं, नागरिकता देने की बात है। नागरिकता किसे दी जा रही है कि जो भारत विभाजन के पूर्व जो लोग हिंदू वहां रह गए थे, हिंदू, ईसाई, सिख, अर्थात मुस्लिम के ही तरह, ये तीनों देश तो मुसलमानों के हैं। अगर उनके पर अत्याचार होते तो मुसलमानों के देश में मुसलमानों पर अत्याचार हो तो क्या उनके छप्पन सत्तावन देशों के मुसलमानों को हम ही ले लेंगे क्या? तो फिर उन्होंने देश बना के क्यों रखे हैं? और पाकिस्तान में अगर लगता है कि अहमदिया या शिया पर अत्याचार हो रहे हैं तो अलग पाकिस्तान बनाने की जरूरत क्या है? भारत में विलय की घोषणा कर दें, फिर उनकी सारी चिंताएं हम ठीक कर लेंगे। तो स्वाभाविक है कि ये कहीं न कहीं एक राष्ट्र विरोधी षड्यंत्र है, षड्यंत्रों का प्रदर्शन है। उस परिस्थिति में संत समिति अपनी भूमिका निभा रही है।
लेकिन संत समाज इसका फेवर क्यों कर रहा है?
गजब बात है, इसका नुकसान किसको है? संत हैं किसके? हिंदू समाज के। और ये कानून किसके लिए है? जिन अल्पसंख्यकों पर अत्याचार हुए उन देशों में अल्पसंख्यक कौन है? तो बेसिकली हिंदू है। और संत की बात समाज सुनता है, तो आज जागरूक करने की जरूरत है। जब हमारी बात सुनी जाएगी, हमारा भक्त सुनेगा, तो देश में बताना जरूरी है, इसलिए हम कर रहे हैं। हमारा कहना है जो सत्य का पक्ष है उसे संत समिति सत्य के पक्ष में खड़ी है।
बात करने के लिए शुक्रिया। तो साफ तौर पे महामंडलेश्वर जितेंद्रानंद को सुना जा सकता है कि संतों का जो काम है, जिस तरह से लोगों को खास तौर पे गुमराह होने से बचाया जाए, एक संदेश के जरिए अच्छी योजनाओं का समर्थन किया जाए, आज संत समाज उन चीजों को लेके लोगों के बीच खड़ा है। कैमरामैन राहुल के साथ Amit Dubey, R9tv, Delhi.